हे एप्रिवान, पिछले एपिशोड में हमने देखा, कैने की कैन अपनी दोस्त को बचाने के लिए वो निशियों को मार देता है और जब वो यह समझता है, वो चाहे माने या पर ना माने, वो एक गोल बन चुका है यह सुचते हैं, वो सेड होता है, लेकिन यहाँ पर वो और में उसे समझाते हैं हम एपिशोड नमबर 3 के सुरुबात में देखते हैं एक डक्टर को वो डक्टर के पास एक बंदा इलाज के लिए आया होता है और खुछ दिर के बाद अपनी ट्रिटमेंट खतम होने के बाद वो वहाँ से चला जाता है तभी हम देखते हैं वो दुसरा बंदा जब वहाँ से जाने लगता है तभी बाहर से कोई उसके वो जोड से लात मारता है और यहाँ पर वो पेशेंट मारा जाता है तभी वहाँ पर वो बंदा डराते हुए के कहता है या मोरी मैंने तुम्हें आकी ढूंडी लिया मैं चाहता हूं तुम मेरे लिए रिप्लेस्मेंट बनाओ तभी हम देखते हैं वो डक्टर की फेमिली जो की डरे हुए पीचे चुपी हुए होती है डक्टर भी बनाने के लिए हाँ कह देता है तो वो दूसरा बंदा कहता है ठीक है मैं बापस आउंगा और यह कह कि वो वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम नेक्सिन में देखते हैं वो ओल्ले में काने की कोशीका रहे होते हैं कौफी किसे बनाते हैं वो old man कहते हैं तुम टेंसर मतलो समय के साथ तुम्हें बनाने आ जाएगी वो कहते हैं लेकिन एक चीज़ का तुम ध्यान रखना ये कोफी सब कोई नॉर्माल नहीं होने बाली यहां वो 28 वाट के जितने भी घोल होते हैं यहां पर आगे एंज्योई करते हैं वो लोग एक दूसरे के साथ भी मिलते हैं और इसके साथ साथ ये रेस्टोरेंट में इंसानों को भी हम कोफी ओफर करते हैं और तुम्हें ये सब चीज़ की धियान रखना होगा ओल्ड मैन से बात सुनके कहने के जो कि कुछ जादा समझने बाता है वो ओल्ड मैन कहते हैं हम असल में इंसान के बार में जानकारी इखटा कर रहे हैं ताकि हम इंसान की सोसाइट में एक हिस्टा बन के रह सकें सच कहों तो ये हमारे लिए कोई एक किताब की दरा है जिसे हम स्टड़ी कर रहे हैं फिर वो कहते हैं। नीजे की तरफ्टोका अकेली है। तुम्हें उसके पास आयो कि उसकी मदल करनी चाहिए। और इसके पाँ जब लीटोका की पास आता है। वो देखता है टोका हीड़ए कुप काफी फिला रिया होती है। वहाँ फ़र निशियो केसे हिडे को मारने की कोशिश कर रहा था और कैनेकी ने किस तरह से हिडे को मार दिया, यह सब के बार में हिडे अभी भी अनजान है, तभी टोका भी केन को पेर से मारते हुए कहती है, इसे कुछ भी पता चलना नहीं चाहिए, हिडे कहता है हमें उसके बार में पता चलेगा तो मैं उसे मार दूंगी तो का सी बात सुनके तो केंजों की एकदम से हरान हो जाता है तभी जब वो दोनों बात कर रहे होते हैं वहाँ पर दरबाजा खोलते हुए वही डॉक्टर की वाइफ और उसकी बेटी आती है तभी केंट उन्हें डावल को दिख्या चाता है जहां पर काफी सारे इंवेस्टिगेटर होते हैं जो की गोल के बारे पता लगा रहे होते हैं वहाँ पर एक बंदा कहता है हमें क्राइम सिन के पास से एक क्लू मिला और हमें इसकी अब्जेक्टिव तो अभी तो पता नहीं है तब वो यह देखते हु यह सबुत हो सकता है बाके घोल को खतम करने का इसके बाद हम देखता है केन जो की वही ओल्डि मैं के साथ होता है वो ओल्ड मैन या का जिकाते हैं वो कहते हैं तुम्हें खाना को चबाना नहीं है बस इसे निगल देना है और इसे इसे दिखाना है कि जैसे कि तुम चबा रहे हो और लोगों को यह एकिन दिलाना है कि तुम भी उनमें से एक हो और वो कहते हैं कि तुम्हें डरने की चुरूद नहीं है प्राक्टिस से तुम मार लिए सही रहेगा वह तभी कहते हैं जैसे कि टोका के मदद से फूड के लिए बाहर जाते थे लेकिन वह एक इंपोर्टांट एक्जम के लिए प्रिपेर कर रही है वह आज इसी के लिए काफे बीजी है क्या तुम फूड के लिए उसी के जगा में तुम चले जाओ के और एक खाई में गिरने लगता है लेकिन वो गोल होने के बज़े से बहाँ पर बच जाता है तभी वो अचानक देखता है अपने आगे एक डेट बोडी और इस बात से तो वो एक्दम जो हरान ही हो जाता है बहाँ पर वो दुसरा गोल कहता है ये एक सुशाट स्पोर्ट है औ अगले दिन हम देखते हैं योशी मुरा के लिएक मास्क बनाने के लिए टोका से कहते हैं तो टोका यहाँ अबर गुस्टा होते हैं कल तो मेरी छूटी है मैं सूझ रही थी कि मैं वो दिन एंज्जोई करूंगी लेकिन मुझे इस बैपकुक के साथ दिन बिताना तो वह आदमी कहते हैं यह इमर्जन्ची है तो इन्वेस्टिगेटर अभी शेर्च कर रहे हैं कल उन्होंने एक घोल को मार पी ढाला और यह बाँ समझते हुए टोका भी कहते ठीके में कल उसे लेकि जाओंगी इसके बाद फेरा में नेक्स डे का सिंध दिखा जाता है टो ही वह बेएक का मिजर्मेंट लएते हुए भूशता है तो में टोका केसरे लगती है तो केन बताता है कि क्युट तो है लेकिन इसके साथ-साथ वह डरापनी भी है उनके रिपकर भी तकंसन के पारें किtuigraphy का वह इंस्द कर रही है तो सिकूल वह सारी देंब करती और बोके यहाँ पर केंटोगा से फुषता है वो लटकी हिना में आकर कौन है आखिर उसे हुआ क्या है वह अपने डाट को छोड़के आए क्या वह अभी कोई परिशानी में है तो टोका कहते है कि ऐसी बात नहीं है फिर कहने की टोका से वुषता है मैं अभी भी समझने पा रहा हूं आखिर यह मास्क बनाने का बचा क्या है तो टोका कहने लग देखिया तुम्हें इसके बारे पता भी नहीं था फिर भी तुम्हें इसके बारे पता नहीं है इंवेस्टिगेटर आखिर किस तरह से गोल को ढूंड रहे हैं अगर किसी भी इंवेस्टिगेटर को तुम्हारे वीचा करते हुए यहां तक पहुंच जाएंगे और फिचल ऑल्राइब कि यह लेकिन ऑन दो गोल को माने लगते हैं चोफ पास वहँआ से चले जाते हैं तो हम देखते हैं कि उनमेंसे एक गोल वहां पर बचा हुआ होता है यह धे hInami को फार होने की कोस्चिश करता है और यह फूड़ जो की पार्ट होता है यह नहीं देख्के ठोड़ा दर जाते और वहां से बापहु का जाता आंता तो है घ्घौन गोल और special तो ये लड़कियां ये किस्से को तो private रखते हैं और अब ये सही बात नहीं है तुमने उसे थोड़ा अजीब सा मैसुस करवा दिया वो कहता है ये लो कोफी का कोफ और उसे जाके माफी मांग लेना फिर वो वो कोफी लेकर वही लड़की के बाद से ला चाता है तभी वहाबर हिनामी कहन से बूच दे तुम अजीब हो तुम तो इंसान नहीं लग रहे हो तो वो कहन कहता है कि असल में मेरे साथ काफी कुछ हुआ और अब मैं ये दोनों ही हूँ ससकों तो मेरा सरीर ये जुकी एक गोल का है और मेरा दिमाग इंसान की तरह और इसी के बच्छे से मैं तुमें देखके थोड़ा डर गया था फिर वो हिनामी से बाहाबर मापी बांगता है तब वो हिनामी के हाथ में देखता है वही वुग ये वही नॉबलिस्ट का भूग होता है जिसके सारे वो केन भी पढ़ता है वो कहता है ये नॉबलिस्ट का भी जाता मुश्किल वार्ड यूज करते है तो तुमें ये समझने में थोड़ी मुश्किल होती होगी तो केन के ताई क्यों न मैं तुम्हें डेली मदद करू और मैं तुम्हें हर एक दिन नएने सब्द सिखा सकता हूँ फिर केन हिनामी को कुछ सब्द सिखाने लगता है तब है हम देखते हैं कि वो कमरे के बाहर टोका होती है जो कि इस चिल से खुश होती है हमें एक सिर में दिखा जाता है वो गोल जो कि वो दो इन्वेस्टिगेटर से बस गया होता है वो जब अपने दुसरे एक दोस्त गोल के साथ होता है तब ही वहाँ पर वही दो इन्वेस्टिगेटर पहुंच आते हैं यहाँ हमें पता चलता है यह उनका एक चाल था तब ही हम देखते हैं कि बाहर से एक बंदा जो की चलके आ रहा होता है और फिर वो चलते हुए वही रेस्टूरेंट के अंदर आ जाता है वो वही रेस्टूरेंट के अंदर पहुंचने के बात कहता है ये अरोमा काफी सांदार है जैसा कि मैंने चाहता था वो फिर केता है मैं जिसे डूंड रहा था वो मुझे मिल गया और यार यहां फिर चाप्टर घतम हो जाता है आखिरकार यह बंदा है कौन यह घोल है या फिर कोई दूसरा इंवेस्टिकेटर यह हमें नेक्स अपिशोड में ही पता चलेगा तो ठीक है मैं नेक्स वीडियो जल्दी डाल दूँगा तब तक के लिए ओके भाई